सी ओ एस लेटर क्यों लेट हो रहे हैं केयर होम वर्कर वीज़ा के ऊपर Student visa के ऊपर क्यों डिलेज आ रही हैं। इसी वजह से एम्बेसी वालों ने भाई इंटरव्यू भी रखने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि पाँच साल के बाद सीधी आपको पीआर मिल जाती है। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to new video. तो यार कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हो गए, ठीक ठाक हो गए। तो यार आप भी कह रहे होगे कि आज रूम के अंदर वीडियो बना रहा हूँ, तो भाई यहाँ पर हवाएं बहुत ज़्यादा चल रही हैं, मौसम बहुत ठंडा हुआ है, तो बाहर वीडियो बनाना ऑलमोस्ट मेरा बंद हो गया, ठीक है। तो आज से आपको ऑलमोस्ट वीडियोज़ जो है ना वो रूम के अंदर ही मिलने वाली हैं। तो आज बेसिकली हम बात करने वाले हैं COS Letter, जो कि आपको तब मिलता है जब आपको यहाँ पर कोई भी एम्प्लॉय जॉब के लिए बुलाता है, यानी कि अगर आपको जॉब मिल गई, इंटरव्यू वगैरह क्लियर हो गया, उसके बाद एंड पे आपको COS Letter मिलता है, जिसके ऊपर आप लोग अपना वीज़ा फाइल करते हो। जैसे कि Student visa के ऊपर आपको कैस लेटर मिलता है, वैसे ही COS Letter मिलता है अगर आप लोग यहाँ पर जॉब करने आ रहे हो तो। तो बहुत टाइम से बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे डिफरेंट फील्ड्स के अंदर, और उनमें से सबसे ज़्यादा जो मैसेज है ना वो केयर होम वर्कर वीज़ा के ऊपर आ रहे थे कि यार हमने बहुत देर से अपने वकील को कहा कि यार हमें COS Letter दे दो, COS Letter दिलवा दो, लेकिन उसमें डिले बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो यार इसमें ना बहुत सारे रीजंस हैं, ठीक है, जो कि मैं आगे आपको डिफाइन करने वाला हूँ। लेकिन जैसे कि आपको पता है कैस लेटर लेट हो रहे हैं स्टूडेंट्स के, वैसे ही COS Letter भी लेट हो रहे हैं, उनके भी कुछ रीजंस हैं। लेकिन इन शॉर्ट थोड़ा सा आपको स्टूडेंट्स का बता देता हूँ, क्योंकि उससे थोड़ा रिलेटेड रिलेटेड ही आप लोगों का टॉपिक होने वाला है। क्योंकि जैसे कि आप सबको पता है कि यार दो नंबरी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है, जैसे कि Student visa पे हो रहा है वैसे ही केयर के वीज़ा पर भी हो रहा है। इसी वजह से जो कि ना Student visa भी लेट आ रहे हैं, और उसी के साथ साथ जो आपका COS Letter आ रहा है वो भी लेट आ रहा है, जिसको हम COS Letter भी कहते हैं। तो COS Letter को शुरू करने से पहले थोड़ा सा स्टूडेंट्स का आपको बता देता हूँ कि Student visa के ऊपर क्यों डिलेज आ रही हैं, ताकि अगर आपका कोई भी दोस्त वहाँ आ रहा है तो भाई आप उसके साथ ये वीडियो शेयर कर दो, ताकि उसको भी आइडिया हो जाए कि आप लोगों के लेटर्स क्यों लेट आ रहे हैं, आप लोगों को वीज़ास बेसिकली लेट क्यों मिल रहे हैं। तो भाई सबसे पहले रीज़न ये है कि यहाँ पर बेसिकली ना दो नंबर मैंने आपको बताया कि बहुत बढ़ गई है। वो दो नंबरी कैसे बढ़ गई है कि भाई या तो स्टूडेंट्स आइट्स के जाली टेस्ट दे रहे हैं, पीटीई के जाली टेस्ट दे रहे हैं, या अपनी डिग्रीज जो हैं वो जाली दे रहे हैं। अब वेरीफाइड तो करवानी पड़ती ही नहीं है, ठीक है, लेकिन स्टिल उसका फ़ायदा ये लोग ये उठा रहे हैं कि जाली डिग्रीज दे रहे हैं। इवन कि मुझे खुद मुझे खुद बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज करते हैं कि अहमद भाई हमारे पास फलाना डिग्री है, हमने ये डिग्री बनवाई है, हमारा एडमिशन करवा दो। तो भाई मैं ऐसे स्टूडेंट्स को बिल्कुल भी डील नहीं करता, ठीक है, सिरे से भी डील नहीं करता, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना, ठीक है। अगर कोई भी स्टूडेंट आना चाह रहा है नेक्स्ट इनटेक के अंदर, मुझे Instagram पे मैसेज कर सकता है, लेकिन बात यह है कि मैं ऐसे स्टूडेंट्स को डील नहीं करता बिल्कुल भी जिसमें डॉक्यूमेंट्स आपके ओरिजिनल ना हो, ठीक। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल हैं तो भाई फिर आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, तो मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट जो कि भाई बगैर अकोमोडेशन बुक के यहाँ पर आ चुके हैं, तो भाई उनके बाद यहाँ पर अकोमोडेशन बिल्कुल अवेलेबल नहीं है, तो भाई आप लोग Amber Student पर जाके अपनी अकोमोडेशन बुक कर सकते हो। Amber Student बेसिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको all over the UK, Manchester, London, Birmingham, कहीं भी आपको ऑल ओवर द यूके जाना है तो आपको वहां पर अकोमोडेशन प्रोवाइड करता है। तो भाई अगर कोई भी सिंगल स्टूडेंट आ रहा है, बेसिकली ये कपल्स को नहीं देते, अगर कोई भी सिंगल स्टूडेंट आ रहा है और अकोमोडेशन उसके पास नहीं है तो भाई लिंक का जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर छोड़ दूंगा, तो आप लोग जाके अपनी अकोमोडेशन बुक कर सकते हो।
तो उसमें बात यह है कि सबसे पहले तो आप लोगों के डिग्रीज जो है ना वो बिल्कुल ओरिजिनल होने चाहिए। इसी वजह से एम्बेसी वालों ने भाई इंटरव्यू भी रखने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि सबसे पहले तो उन्हें टेंशन होती थी कि भाई आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स वो जाली हो रहे हैं, उसके बाद आपके जो आइट्स वगैरह के टेस्ट हैं वो जाली लग रहे थे। सबसे बड़ा जो ड्रामा है ना वो ये क्रिएट हो रहा है कि भाई स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि उनके साथ कोई डिपेंडेंट भी ट्रैवल कर रहा है, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट जो सिंगल भी आ रहा है ना उसको पता ही नहीं होता कि यार मैं शादीशुदा हो चुका हूँ। अब आप कहोगे यार ये कैसी बात आपने की है। बाद में आपको सिंपल से बताता हूँ कि यहाँ पर ना बेसिकली जो आपके सारे डॉक्यूमेंट्स तो ऑलरेडी जो है ना कंसल्टेंट के पास होते हैं। तो कंसल्टेंट क्या कर रहे हैं कि फेक मैरिजेस करवा के ना बहुत सारे लोगों को डिपेंडेंट्स बना के यहाँ पर भेज रहे हैं। अभी रिसेंटली एक ऐसा वाकया देखा गया, कल मेरे कज़न आए थे, वो भी वकील हैं, उन्होंने मुझे बताया कि यार <laughs> रिसेंटली एक बंदा था, उसको एयरपोर्ट के ऊपर रोका, उन्होंने कहा कि यार आपका डिपेंडेंट कहाँ पे है? तो उसने कहा कि डिपेंडेंट यानी वो बिल्कुल पेंडू बंदा था, उसने सिर्फ जाके ना कंसल्टेंट को बोला कि मैंने सुना यूके के लगे वीज़े लगे हुए हैं, तो भाई मुझे ना आप यूके भेज दो। तो उसने कहा कि भाई ठीक है, पच्चीस तीस लाख लगेगा, आप लगाओ, मैं आपको भेज देता हूँ। वो यहाँ तक पहुँच गया, वो मैरिड था, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसने एयरपोर्ट से जब इमिग्रेशन पे पहुंचा, इमिग्रेशन वालों ने उससे पूछा कि भैया आपका डिपेंडेंट कहाँ है, आपने जाना कहाँ पर है, रहना कहाँ पर है? तो उसको पता ही नहीं लगा बेचारे को कि मैंने क्या बोलना है। उसने कहा डिपेंडेंट क्या होता है, कहाँ जाना है। तो उन्होंने उसके डिपेंडेंट को, यानी कि अब ऑब्वियसली उनके पास सारा रिकॉर्ड होता है, उन्होंने उस, उस बंदी को फ़ोन किया, तो उस बंदी को एयरपोर्ट के ऊपर बुलाया। तो उस बंदी ने कहा कि भाई मैं तो उस बंदे को जानती तक नहीं हूँ। उसने क्या किया, वो यार बेवकूफ़ था, मैंने आपको बताया, बिल्कुल देहाती बंदा था। उसने अपने कंसल्टेंट को फ़ोन करके कह दिया कि यार इनको बताओ कि मेरी बुड्ढी कौन है। तो मतलब आपको बताया कि देहाती है, तो वो पंजाबी बोल रहा था, तो उसने है ना उनका पांडा खोल दिया, तो उन्होंने उसको वापस डिपोर्ट कर दिया, एफबीआई वालों के हाथ दिया। तो ये सारा माजरा है, ठीक है। तो इसी वजह से जो COS Letter है ना वो भी डिले हो रहे हैं। तो टॉपिक के ऊपर आ रहे हैं, अभी मैंने आपको टॉपिक क्लियर कर दिया कि स्टूडेंट्स के लेटर क्यों डिले हो रहे हैं, इसी वजह से एम्बेसी इंटरव्यू रखे गए हैं। और अब जो बात मेन है कि COS Letter क्यों लेट हो रहे हैं केयर होम वर्कर वीज़ा के ऊपर, तो उसमें भी सबसे पहला रीज़न यही आता है कि यहाँ पर बेसिकली बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली ही अपना काम शुरू किया, ठीक है। अब बेसिकली ना केयर के वीज़े यहाँ पर बिजनेस बन गए हैं, बिजनेस इन सेंस के लोगों ने ना यहाँ पर उस चीज़ को धंधा बना लिया, बेचना शुरू कर दिया, ठीक है। तो इस वजह से गवर्नमेंट जो है ना वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई है। अब गवर्नमेंट क्या करती है, सबसे पहली रीज़न ये है, रीज़न से पहले मैं आपको बता दूं कि यार ये दो तरह के वीज़े होते हैं, एक अनडिफाइंड और एक होता है डिफाइंड, ठीक है। अनडिफाइंड में ये होता है कि आपको बेसिकली होम ऑफिस को बिल्कुल भी कुछ नहीं बताना पड़ता कि यार हमें कहाँ से वीज़ा मिला, कैसे वीज़ा मिला, ठीक है। उसमें क्या होता है कि एक दिन से लेके एक हफ्ते के अंदर आप लोगों का COS Letter आ जाता है। लेकिन अगर आपका डिफाइंड है, ठीक है, तो इसमें यह होता है कि आपको इन डिटेल सब कुछ बताना पड़ता है, इवन के कंपनी को ये भी बताना पड़ता है कि आप कितने इनको घंटे देंगे, कहाँ से आप इनको काम ढूंढ के दे रहे हैं, अगर आपकी अपनी, यानी अगर वो सेकंड कंपनी है, ठीक है, वो उनको डिफाइन करेंगे कि आपको काम कहाँ से लेके दे रही है, कौन बंदा है, कितने घंटे आप इसको देने वाले हो। अगर आपकी खुद की कंपनी है तो आपको उनका बताना पड़ेगा कि यार हाँ ये मेरी कंपनी है, ये मेरी जगह है, इसके अंदर एक जगह, क्योंकि उनको बताना पड़ेगा ना, एक बंदा आप लोग अब्रोड से बुला रहे हो, बाहर के मुल्क से बुला रहे हो काम करने के लिए, ठीक है, तो आपको ऑब्वियसली उसको काम भी देना पड़ेगा, तो आपको दिखाना पड़ेगा होम ऑफिस को कि हमारे पास एक बंदे की जगह खाली है और उसको हम क्या काम देने वाले हैं। अब बेसिकली ये हो क्यों रहा है, हो इस वजह से रहा है क्योंकि रिसेंटली मैंने अपनी आंखों के सामने इतने केसेस सुने हैं कि यहाँ पर इतने ज़्यादा मैंने कपल्स देखे हैं तो यहाँ पर आके ना इलीगल काम कर रहे हैं, सिर्फ इस वजह से कि वो लोग बेचारे वहाँ से इतने ज़्यादा पैसे मिनिमम, अभी भी मैं आपको रेट बताऊँ ना, अगर आप पाकिस्तान से दो लोग आ रहे हो तो कम अज़ कम सत्तर से लेकर ना सत्तर लाख से लेकर तकरीबन नब्बे लाख तक आपके लगते हैं अगर आप लोग दो लोग आ रहे हो। इतना रेट अब चला गया केयर के वीज़े का, ठीक है। क्यों ले रहे हैं लोग? क्योंकि पाँच साल के बाद सीधी आपको पीआर मिल जाती है। तो बात यह है कि इसमें अब ये है कि लोग यहाँ पर आ जाते थे, आने के बाद यहाँ पर उनके पास काम ही नहीं होता था, ठीक है। कंपनी उनको क्या करती थी, कहती भैया आपने जो करना है आप करो, आप यहाँ पर आ गए हो, हमारी सरदर्दी नहीं है, हमारे पास काम ही नहीं है, ठीक है। तो इन दिस केस यहाँ पर क्या आ रहा था कि लोग बहुत सारे कैश इन हैंड के काम ज़्यादा कर रहे थे और बहुत ज़्यादा पकड़े भी जा रहे थे। और बाद में जब उनसे पूछा जाता था तो वो कहते थे कि हम इस वीज़ा पर आए हैं। और ऑब्वियसली यार अगर हम लोगों को यूट्यूबर्स को ये बातें पता है तो यहाँ के होम ऑफिस तो बहुत आगे की चीज़ है, ठीक है, उनको सब पता होता है। तो यही सीन हो रहा था कि यहाँ पर लोग बेसिकली इलीगल काम कर रहे थे, पकड़े जा रहे थे और बताते थे कि हम इस वीज़े पर आ रहे हैं, और जिसमें केयर का वीज़ा टॉप लिस्टेड था। दैट्स वाई अब आपको टोटली उनको डिफाइन करना पड़ता है कि हम लोग यहाँ पर किसके पास और कितना काम करने आ रहे हैं। तो इसी वजह से होम ऑफिस के सर के ऊपर इस टाइम बहुत सारी फाइल्स हैं, दैट्स वाई आप लोगों के COS Letter late आ रहे हैं। तो बात हम कर लेते हैं लास्ट रीजन की। तो यार जैसे कि आपको पता है कि रिसेंटली बहुत सारे लोगों ने नई नई कंपनीज खोली हैं केयर होम की। तो भाई होम ऑफिस ने कहा है कि जो भी कंपनी CQC से रेगुलेटेड यहाँ पर नहीं होगी तो भाई हम उसको यहाँ पर COS Letter नहीं देंगे। अब केयर क्वालिटी कमीशन का काम क्या होता है, मैं इन सिंपल वर्ड्स आपको बताता हूँ कि आपने अगर एक छोटा सा हॉस्पिटल खोला है तो आप वहाँ इंस्पेक्शन करने जा रहे हो तो वो केयर क्वालिटी कमीशन वाले हैं, ठीक है, और वो वहाँ जाकर चेक करेंगे कि भाई सारा कुछ अप टू मार्क है, यानी कि जो जो चीज़ें एक स्टैंडर्ड वहाँ पर होनी चाहिए थी वहाँ पर पड़ी हैं या नहीं पड़ी। अगर तो नहीं पड़ी तो भाई वो उनको नोटिस दे देंगे, अगर पड़ी है तो भाई वो फिर उनको अलाउ कर देंगे, उनको COS Letter देना अलाउ कर देंगे कि हाँ अब आप किसी बंदे को वहां पर बुला सकते हो एज अ वर्कर, ठीक है। तो बात यह है कि मुझे अब ये नहीं पता कि अगर आप लोगों ने ऑलरेडी पैसे किसी को पे कर दिए हुए हैं तो वो अभी भी इस लेटर के चक्कर में पड़ा हुआ है, यानी कि अब तक वो अप्रूव्ड हुआ है या नहीं अप्रूव्ड हुआ है, तो इसी वजह से मे बी आप लोगों का लेट हो सकता है। मे बी अगर उसके पास था तो वो कैंसिल हो गया हो, या अगर उसके पास नहीं था तो भाई वो लाइन में लगा हुआ कि कब उनके पास इंस्पेक्शन के लिए टीम आए, कब वो अप्रूव करे, कब वो आपको COS Letter दे। तो इस वजह से भी आप लोगों के COS Letter Delay हो रहे हैं। तो भाई घबराना नहीं है, अगर आप लोगों ने पैसे किसी अच्छे बंदे को दिए हैं तो होपफुली आप लोगों का काम हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो भाई वीडियो कर देना लाइक, चैनल पर नहीं हो तो चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।